स्वागत है आपका अपने चैनल Eklavya Study Point पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ की Home Science. आपको पता होगा कि हम आज से अपना न्यू कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा और जो आपको यहाँ पे नोट्स मिलेंगे आपको और कहीं भी नहीं मिलने वाले हैं। बहुत मेहनत करी आपके लिए, तो वीडियो को एंड तक देखना। चैप्टर फर्स्ट है जिसका नाम है कार्य आजीविका तथा जीविका, जिसको हम कहते हैं Work Livelihood And Career. ठीक है, तो ये चैप्टर थोड़ा सा लेंथी है, इसको हम दो से तीन पार्ट में खत्म करेंगे। तो आज ये हमारा पार्ट फर्स्ट है। कमेंट बॉक्स में आप अपना रिस्पॉन्स जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, आपकी जो भी प्रॉब्लम हो आप मुझे वहां पे बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर एक वीडियो जरूर बनाऊंगा। और मेरा यूजर नेम आपके सामने है। आपको बताना चाहूंगा कि आप हमारा मोबाइल ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर पे जाके, क्योंकि अब जो हमारी ई बुक जल्दी ही तैयार होने वाली है इंग्लिश की, वो आपको सिर्फ और सिर्फ हमारे मोबाइल ऐप पे अवेलेबल होगी। तो आप मोबाइल ऐप को जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको बाद में दिक्कत ना हो। और एक चीज आपको और बताना चाहूंगा, हमने इंग्लिश का न्यू कोर्स भी स्टार्ट कर रखा है और इंग्लिश भी आपको मैं ही पढ़ा रहा हूं। मैंने अभी तक वहां पे लगभग दो चैप्टर्स करवा दिए हैं और जल्दी जल्दी मैं उसको अब कवर करूंगा। ठीक है, तो आपको इंग्लिश की वीडियो भी जरूर देखनी है अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। कंटेंट देख लेते हैं पहले हमें क्या हमारे सिलेबस में है। तो सबसे पहले आपको इंग्लिश में बता दूंगा कि मैं वर्क एंड meaningful Work क्या होता है ये पढ़ेंगे, वर्क करियर्स एंड लाइवलीहुड क्या होता है, ट्रेडिशनल ऑक्यूपेशन इन इंडिया जैसे कि एग्रीकल्चर, Handicrafts, इंडियन क्यूजाइन और विजुअल आर्ट्स। उसके बाद जो है ये इतना आज हम पार्ट फर्स्ट में पढ़ेंगे और आगे का मैं फिर आपको बाद में बताऊंगा। तो आइए वीडियो को हम पहले स्टार्ट कर लेते हैं। तो इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारे चैप्टर का नाम है कार्य जीविका आजीविका। ठीक है, तो वर्तमान में क्या है, व्यावसायिक क्षेत्रों में प्रगति हुई है। मतलब आज के टाइम पे जो व्यावसायिक एरियाज हैं, मतलब जहां से हम पैसे कमा सकते हैं, जो व्यवसाय हैं, ठीक है, जो बहुत सारी जो चीजें हैं उनमें अब धीरे-धीरे डेवलपमेंट होने लगा है, उनका जो है मतलब उनकी प्रगति हुई है। और जो Career के जो ऑप्शंस है वो बढ़ गए हैं। पहले बहुत लिमिटेड Career ऑप्शंस होते थे। अगर हम बात करें प्राचीन, थोड़ा अगर हम पीछे जाएं भारत में, तो कृषि एकमात्र और कृषि, पशुपालन और यही सब चीजें चला करती थी, शिकार वगैरह। पर आज के टाइम पे धीरे-धीरे Career के बहुत ज्यादा ऑप्शंस आपके सामने आ गए हैं और ये ऑप्शंस Career के इतने ज्यादा, आप भी अगर आप क्लास ट्वेल्थ में हो तो आप भी सोचते होगे कि मुझे क्लास ट्वेल्थ के बाद क्या करना है, किसमें Career बनाना है, तो ये वही Career की बात हो रही है यहाँ पे। और एक युवा जो एक यंग होता है, ठीक है, जो एक यंगस्टर होता है, युवा होता है, युवा के लिए अपने लिए सबसे बेहतर चुन पाना बहुत बड़ी समस्या होती है। मतलब ऐसा आपके साथ भी हो रहा होगा, आपके सामने आपके जो रिलेटिव्स हैं वो कहते होंगे बेटा पुलिस में चले जाना, कोई कहता होगा यूपीएससी कर लेना, कोई कहता है लॉ कर लेना, तो कोई आपको अलग-अलग जो है मतलब सजेशंस देता होगा। आपके सामने Career के इतने सारे ऑप्शंस रख दिए हैं, इतने सारे Career ऑप्शंस हैं आपके सामने कि आज के समय की ये सबसे बड़ी समस्या बन चुकी है कि एक युवा को क्या करना चाहिए।
और Career का चुनाव करने के लिए ये बहुत जरूरी होता है कि जो भी युवा है वो उस Career के बारे में पूरी तरीके से अच्छे से मतलब उसकी जानकारी हो। ऐसा नहीं कि किसी ने आपको कहा कि ये कर लो और आप जाके उसको करने लग जाओ, जी नहीं, आपका इंटरेस्ट जहाँ पे है, ठीक है, आप किस Career में जाना चाहते हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और आपको एक चीज और बता दूं, ये Home Science जो है ये अब वैसी Home Science नहीं रही जिसको पहले समझा जाता था कि सिर्फ लड़कियों के लिए है। आज के टाइम पे Home Science का Home Science की रूपरेखा बदल दी गई है और उसके अंदर जो अब टॉपिक्स आपको पढ़ाए जा रहे हैं ये कहीं ना कहीं आपका डेवलपमेंट जरूर करेंगे, आपको कहीं ना कहीं सजग करें, आपको सजग बनाएंगे। आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक है कार्य तथा अर्थपूर्ण कार्य, मतलब Work And meaningful Work का क्या मतलब होता है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले आपने एक वर्ड सुना होगा कार्य। कोई भी अगर हम कार्य करते हैं, वर्क करते हैं, आपने ये शब्द जरूर सुना होगा। तो आइए इसका मीनिंग देखते हैं। तो कार्य जो होता है वो वे गतिविधियां होती हैं, यानी कि ऐसी एक्टिविटीज होती हैं जो किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए की जाती हैं। अगर हम कोई भी वर्क करते हैं, कोई काम करते हैं, तो हमारा कोई ना कोई उद्देश्य जरूर होता है। मान लो अगर हम अपने मतलब अपनी बुक्स को अच्छे से पढ़ते हैं तो हमारा कोई ना कोई एक उद्देश्य जरूर होता है कि हम अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं, ठीक है, या टॉपर बनना चाहते हैं। तो कोई ना कोई उद्देश्य की पूर्ति के लिए जो भी गतिविधियां की जाती हैं वो सारी आपकी कार्य कहलाती हैं। और कार्य से क्या होता है, मनुष्य खुद की नई पहचान बनाता है। अगर आप कोई कार्य करते हो, मान लो अगर कोई जूस की दुकान है किसी की, तो वो अपने जूस बेचने के कार्य के लिए जाना जाता है। किसी की कपड़े की दुकान है, वो अपने कपड़े बेचने का कार्य करता है, उसके लिए जाना जाता है। तो हर कार्य जो होता है मनुष्य को उसकी अपनी अलग पहचान देता है और नए नए संबंध बनाता है, ठीक है। कार्य से ही आप अपने नए नए संबंध बनाते हो। आप अगर मान लो आप प्लम्बर का काम करते हो तो आपको लोग अलग अलग जगहों से बुलाएंगे अपने घर में, ठीक है, तो आप अलग अलग जगह अपने संबंध बनाओगे, नए लोगों से मिलोगे, तो ये होता है। और किसी भी कार्य को करने के लिए व्यक्ति को बहुत सारी प्रतिभाओं का यानी कि एबिलिटीज का, एबिलिटीज का और क्वालिटीज यानी कि कौशल, स्किल्स जो भी होता है, आपको उन सब की जरूरत हो, मतलब होती ही होती है। अगर आपको कोई काम करना है तो आपके अंदर वो काम को करने की एबिलिटी, क्वालिटी, स्किल्स होनी चाहिए। तो अब हम देखते हैं कार्य के उद्देश्य क्या होते हैं, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ वर्क। कार्य का पहला उद्देश्य होता है धन अर्जित करना। भाई आपको ये तो एक सिंपल सी बात है, अगर कोई भी मनुष्य है आज के टाइम पे अगर कोई काम करता है, कोई कार्य करता है, तो उसका उद्देश्य सबसे पहला तो धन अर्जित करना होता है। ये आज के टाइम की बात मैं कर रहा हूँ। तो धन अर्जित करना पहला उद्देश्य होता है। मान लो कोई खेती करता है तो किसान, वो उसका भी उद्देश्य है कि उसको धन अर्जित करना है, उसको अपना परिवार पालना है। कोई व्यक्ति नौकरी करता है तो उसका उद्देश्य भी यही है, अगर वो कोई कार्य कर रहा है तो उसको धन अर्जित करना है। दूसरा उद्देश्य होता है आत्मनिर्भर बनना। मान लो कोई अगर ट्वेल्थ तक स्टूडेंट था, उसके बाद अगर वो स्टूडेंट ट्वेल्थ पार कर गया है, वो सोचता है कि मैं अब बड़ा हो गया हूँ और मैं अब घर से पैसे नहीं लेना चाहता, मैं खुद का कोई काम करूँ, खुद का कोई कार्य करूँ जिससे मैं आत्मनिर्भर बनूं, मुझे किसी से पैसे ना मांगने पड़े, तो इसको हम कह सकते हैं आत्मनिर्भर बनना। और कर्तव्य कईयों का मतलब काम करने का उद्देश्य सिर्फ पैसा कमाना नहीं होता, कईयों का उद्देश्य ये भी होता है कि उसका मतलब उनका कर्तव्य होता है, उनका योगदान होता है। जैसे हमारी माँ होती हैं, उनका कोई भी लोभ, कोई भी उनका मतलब स्वार्थ नहीं होता, उनका काम नहीं स्वार्थ होता है, कोई उनकी छुट्टी नहीं होती, ठीक है, और वो बहुत ज़्यादा मेहनत करती हैं हमारे लिए, हमारे मतलब उनके लिए वो कर्तव्य भी है, उनका एक सबसे बड़ा योगदान भी है हमारे जीवन में, ठीक है। तो कार्य के ये कुछ उद्देश्य होते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हमारा अगला टॉपिक है अर्थपूर्ण कार्य, ठीक है, meaningful Work, मतलब कोई ऐसा काम जिसका कोई मतलब भी हो, ठीक है, कि ऐसा कोई भी कार्य जो समझ के लिए मतलब उपयोगी हो, ठीक है, जो मतलब समझ के लिए उपयोगी हो तथा जिसे पूरी जिम्मेदारी के साथ किया जाए। मतलब ऐसा काम जिसका कुछ मतलब अर्थ भी हो, कुछ उसका मीनिंग बनता हो, ठीक है, अगर कोई आप काम कर रहे हो और उसको आप पूरी जिम्मेदारी के साथ अगर करते हो, ठीक है, और जिसे करने में आपको आनंद भी आए, मानसिक संतुष्टि भी आपको मिले, ठीक है, मानसिक संतुष्टि आपको मिले, सेटिस्फिकेशन मिले मेंटली आपको, और अगर ये सब चीजें आपको किसी काम को करते हुए मिलती है तो वही आपका अर्थपूर्ण कार्य बन जाता है, ठीक है, कि मतलब ऐसा काम जिसकी कोई मीनिंग है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है नौकरी। नौकरी को Job भी कहते हैं। आज के टाइम पे सभी लोग जानते होंगे कि Job हम किसे कहते हैं। हर कोई चाहता है कि मैं ट्वेल्थ के बाद, जिसकी अगर फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं होती, वो कहता है कि मैं Job करूंगा, कोई Job ढूंढूंगा, किसी जगह Job पे लग जाऊंगा, तो ये वही Job है। आखिर Job का मतलब क्या होता है, नौकरी हम किसे कहते हैं? तो ऐसा कोई भी कार्य जो धन कमाने के लिए किया जाता है उसको हम नौकरी कह सकते हैं, ठीक है, पैसा कमाने के लिए, क्योंकि Job कोई फ्री में तो करता नहीं। अगर हम Job को अगर हम करते हैं तो कहीं ना कहीं हम पैसा कमाते हैं उससे। तो ऐसा कोई भी अगर हम काम करते हैं, ठीक है, जिससे हमें पैसा मिलता है, धन कमाने के लिए अगर हम कोई काम करते हैं तो वो हमारी नौकरी कहलाती है, हमारे लिए वो Job कहलाती है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है नौकरी और Career में अंतर, यानी कि Job और Career में क्या अंतर होता है। एक Job आप किसी के अंडर में करते हो, Career आप अपना खुद का बनाते हो, तो इसमें अंतर क्या हो सकता है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले नौकरी के बारे में कुछ आपको बताता हूँ। नौकरी में जो व्यक्ति होता है अपने मालिक के सपने पूरे करता है। आपको पता है कि अगर आप Job करते हो किसी के अंडर में तो आप अपने सपने नहीं पूरे करते, आप अपने मालिक के सपने पूरे करते हो, ठीक है। और नौकरी के लिए व्यक्ति को नियमित रूप से ऑफिस जाना पड़ता है, या जो भी उसका कार्यस्थल होता है, ठीक है, जहां पर वो काम करता है उसको वहां पे नियमित रूप से मतलब उसको जाना पड़ता है डेली वहां पे, ठीक है। और आपका क्या होता है नौकरी के अंदर, नौकरी के दौरान अगर किसी प्रकार से कोई नुकसान हो जाए, ठीक है, नुकसान होने से क्या हो सकता है, आपकी नौकरी भी जा सकती है। मान लो आप कोई कंप्यूटर ऑपरेटर का काम करते हो, बड़ी कंपनी में आप नौकरी करते हो, आपसे कोई गलती हो गई, सारा डाटा अगर डिलीट हो गया तो हो सकता है आपको नौकरी से निकाल दिया जाए, ठीक है। तो ये एक खतरा बना रहता है नौकरी के अंदर। और नौकरी में जो व्यक्ति होता है उसको केवल कंपनी द्वारा निर्धारित लक्ष्य प्राप्त करने होता है, यानी कि आप अपना खुद का दिमाग वहां पर नहीं चला सकते। जो कंपनी ने आपको बोला है कि भाई ये टारगेट्स हैं कंपनी के, ये गोल हैं, आपको सिर्फ उन्हीं को पूरा करना है। आप अपने पर्सनल वहां पे कुछ भी आप अपने गोल्स टारगेट्स नहीं सेट कर सकते। नौकरी का मतलब है नौकरी, ठीक है, आप अपना अपने लिए फिर वहां पर कोई जगह ही नहीं बचती है। तो अगला टॉपिक है हमारा Career, यानी कि अगर हम अंतर करते हैं नौकरी के बारे में तो मैंने आपको बता दिया क्या होता है। अब जो Career होता है, हमारी जीविका होती है। जीविका का तात्पर्य है उन साधनों, ठीक है, उन साधनों तथा व्यवसाय से है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, मतलब हमारा Career क्या होता है कि मतलब ऐसा व्यवसाय या ऐसे साधन जिनसे हम अपनी मूलभूत जो हमें कम से कम हमें फंडामेंटल जो हमें चाहिए ही चाहिए, जो हमारी मौलिक जरूरतें हैं, कपड़ा, रोटी, मकान, पानी, खाना, ये सब अगर हमें चाहिए तो उसके लिए अगर हम जो करते हैं, ठीक है, जो व्यवसाय करते हैं वो हमारा Career कहलाता है। आप अगर आगे Career बनाते हो अपना, ठीक है, स्पोर्ट्स में Career बनाते हो तो आप अपना वो स्पोर्ट्स से आपको जो पैसा मिलेगा उससे आप अपनी जरूरतों को पूरा करोगे, ठीक है। तो Career का मतलब होता है तथा अपनी जीवन शैली को बनाए रखता है। जो भी Career में फिर आप जाते हो फिर वो आपकी लाइफ स्टाइल जो होती है वो फिर बनी रहती है, ठीक है। अगर आप स्पोर्ट्स में जाते हो, आर्मी में Career बनाना चाहते हो तो आपकी लाइफ स्टाइल भी फिर वैसी ही हो जाती है। तो ये आपका क-, जो मतलब Career होता है। नौकरी और Job में अंतर मैं आपको बता रहा था। तो Career में क्या होता है कि व्यक्ति अपने सपनों को पूरा करता है। नौकरी में आप किसी के अंडर रहते हो, Career में आप मान लो डांसिंग में Career बनाना चाहते हो, ठीक है, सिंगिंग में Career बनाना चाहते हो, बिजनेसमैन बनना चाहते हो, खुद का काम स्टार्ट करना चाहते हो, सा वो मतलब जो ये चीजें जो आती हैं आपकी, जो Career बनाने वाली बात आती है, इसमें आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हो। आप किसी के अंडर में नहीं होते। यहाँ पे कोई आपकी एक निश्चित इनकम नहीं होती। जबकि Job करोगे तो मान लो आप Job करते हो बीस हजार की, तो वो निश्चित है आपको हर महीने बीस हजार ही मिलेंगे। पर अगर आप Career बनाते हो अपना किसी जगह में, अपना खुद का कोई Career बनाते हो, तो आपको वहां पे जरूरी नहीं सिर्फ आप बीस हजार कमाओगे, कभी-कभी आप पचास हजार भी कमा सकते हो, कहीं कहीं आप एक लाख भी कमा सकते हो, कहीं आप कम भी कमा सकते हो, कभी ज्यादा भी। तो कोई फिक्स नहीं होता Career में जो इनकम होती है। और Career में जो व्यक्ति होता है वो खुद ही अपना, स्वयं ही अपना मालिक होता है। Career में कोई आपसे ऊपर नहीं होगा। आप अगर अपना Career बनाते हो किसी भी फील्ड में तो आप अपने मालिक खुद होगे, आप किसी के अंडर में काम नहीं करते। अगला टॉपिक है हमारा भारत में परंपरागत व्यवसाय, ठीक है। भारत में परंपरागत व्यवसाय, तो हमारे भारत के अंदर ट्रेडिशनल क्या-क्या वो ऑक्यूपेशंस हैं, क्या व्यवसाय, क्या काम धंधे हैं जो लोग करते आ रहे हैं, लोगों की क्या मतलब आजीविका चली आ रही है काफी पहले से, पुराने टाइम से, ठीक है। तो यही आज हम पढ़ने वाले हैं। तो भारत के अंदर सबसे पहले एक तो कृषि बहुत फेमस है, कृषि चली आ रही है काफी पुराने टाइम से। हस्तशिल्प जिसको हम Handicrafts कहते हैं, ये भी बहुत पुराने समय से चले आ रहे हैं। भारतीय पाक प्रणाली, ठीक है, ये भी आपको मैं बताऊंगा क्या होता है। वास्तुकला, ठीक है, आर्किटेक्चर वगैरह, ये सब हमारे पुराने व्यवसाय हैं जो चले आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम कृषि के बारे में बात करेंगे। एग्रीकल्चर जिसे हम कहते हैं, भारत का मुख्य व्यवसाय है।
Main occupation of India, क्योंकि भारत की जो जलवायु है, जो क्लाइमेट है, वो एग्रीकल्चर के लिए बहुत ज़्यादा अनुकूल है, ठीक है, अनुकूल है मतलब बहुत ज़्यादा उससे मतलब एग्रीकल्चर के लिए, एग्रीकल्चर के लिए जो एक कंडीशन चाहिए होती है हमें, वो हमारे भारत देश में है। और लगभग सेवेंटी परसेंट जो हमारी जनसंख्या है, ठीक है, वो हमारी ग्रामीण जनसंख्या है, ठीक है, जो हमारे गाँव में रहने वाले लोग हैं लगभग सेवेंटी परसेंट। और आर्थिक महत्व की फसलें भी लोग उगाते हैं, मतलब गांव के अंदर या जहां भी खेती होती है, जो पैसे कमाने के लिए जो मतलब जो फसलें उगाई जाती हैं, जैसे कॉफी, चाय, कपास, रबड़, ठीक है, ये सारी चीजें आपकी होती हैं। आगे देखते हैं एग्रीकल्चर के अंदर और क्या पॉइंट्स हैं। और लोग नकदी फसलें भी उगाते हैं, ठीक है, नकदी जिनको लोग फिर जाके मंडियों में बेचते हैं, सब्जियां, दालें, फल, गेहूं, ठीक है, आप फोटो भी देख सकते हैं अपने सामने। तो ये सारी चीजें क्या आती है हमारे कहीं ना कहीं पैसा कमाने के ही साधन है। और भारत जो है अदरक, काली मिर्ची, हल्दी, काजू, नारियल, इन सब का बहुत बड़ा उत्पादक है, दुनिया में नाम चलता है इंडिया का। और अगर हम बात करें अब हस्तशिल्प की, Handicrafts के बारे में, तो देश के साथ साथ विदेश में भी भारत की हस्तशिल्प कला उत्पादों की मांग है। मतलब हमारे देश के अंदर तो है ही है, अंग्रेज भी बहुत ज़्यादा हैंडीक्राफ्ट से अट्रैक्ट होते हैं, इंडियन हैंडीक्राफ्ट से, जो इंडियन हस्तशिल्प हैं, जैसे कि भारत के कुछ आभूषण हैं, कुछ मृदभांड हैं, ठीक है, मिट्टी के बर्तन हैं, कुछ धातु शिल्प हैं, ठीक है, हाथी दांत शिल्प हैं, कंघा शिल्प हैं, और आपकी चूड़ियां हैं, कांच की चूड़ियां, मूर्ति कला है, दरिया हैं, कारपेट्स हैं, टेराकोटा हैं, जो पके हुए बर्तन आपके, लोहे की वस्तुएं हैं, ठीक है, बहुत सारी, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है इंडिया की, ठीक है। आप देख सकते हैं Handicrafts के एग्जाम्पल आपके सामने है, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपकी बुक से ही ये फोटो लिया गया है, तो आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं कि Handicrafts में आपके क्या-क्या आता है। अब अगला टॉपिक है वास्तुकला। तो भारत के विभिन्न भागों में वास्तुकला की अलग-अलग शैलियां, स्टाइल्स पाए जाते हैं, ठीक है। वास्तुकला, आर्किटेक्चर अलग-अलग तरीके का है इंडिया में, जो कि अलग-अलग धर्मों की छाप को दर्शाता है। जैसे मकबरे और ये सब जो होते हैं, ये कहीं ना कहीं इस्लामी जो है मतलब शैली को दर्शाते हैं, इस्लाम धर्म की छा-, छाप छोड़ते हैं। वहीं बहुत जगह आपने स्तूप देखे होंगे, ठीक है, वो सब आपको क्या है बौद्ध धर्म की छाप से अवगत कराते हैं। वहीं कहीं-कहीं आपने टेम्पल्स देखे होंगे, बहुत सारे मंदिर हैं जो आपको हिंदू धर्म, पौराणिक हिंदू धर्म के बारे में आपको कहीं ना कहीं दिखाते हैं, ठीक है। तो ये जो वास्तुकलाएं होती हैं ये बहुत सारे धर्मों की छाप कहीं ना कहीं आपको दिखाती हैं, जैसे मकबरे, समाधि स्थल, प्रतिमाएं, मूर्तियां होती हैं बहुत सारी। और आधुनिक समय में सरकार द्वारा बहुत ज्यादा प्रोत्साहन दिया गया है वास्तुकला को, ठीक है। आज के टाइम पे मॉडर्न जो आज का टाइम है, ठीक है, इसमें जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने बहुत ज्यादा मतलब इस चीज को प्रोत्साहन दिया है वास्तुकला को, आर्किटेक्चर को, ठीक है। आप देख सकते हैं ये हमारा हिंदुइज्म में जो कैसे मंदिरों को बनाया जाता है, एक आपके सामने एग्जाम्पल के लिए फोटो मैंने यहाँ पे दिया है। और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ये भी आप देख सकते हैं।
और अब अगला टॉपिक है हमारा भारतीय पाक प्रणाली। भारतीय पाक प्रणाली आपने सुना होगा, अगर कि हर कोई भी देश होता है, कोई क्षेत्र होता है, उसका अपना एक व्यंजनों का मतलब अपनी व्यंजन अपने खाने पीने के लिए जाना जाता है, अपने मसालों के लिए जाना जाता है, स्पाइसेस के लिए जाना जाता है। तो भारत भी अपने मसालों के लिए बहुत फेमस है, अपने खाने के लिए, अपने व्यंजनों के लिए बहुत ज्यादा भारत फेमस है। तो अब मैं आपको बताता हूँ भारतीय पाक प्रणाली में भारत अपने व्यंजनों की विविधता, यानी कि हमारे जो खाने की जो वैरायटीज हैं, आप नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया जाओगे आपको 36 प्रकार के खाना देखने खाना देखने को मिलेगा आपको। साउथ में जाओगे अलग अलग चीजें हैं, इडली है, सांभर है, डोसा है। नॉर्थ इंडिया में जाओगे आपको पराठे मिलेंगे, राजमा चावल मिलेंगे, ठीक है। आप वेस्ट बंगाल साइड जाओगे आपको अलग व्यंजन मिलेगा, आप ईस्ट इंडिया में जाओगे आपको अलग व्यंजन मिलेगा, आप मुंबई साइड जाओगे आपको वहां पे अलग मिलेगा। तो भारत अपने व्यंजनों की विविधता, वैरायटीज के लिए बहुत ज्यादा फेमस है और मसालों के लिए, स्पाइसेस के लिए भी भारत बहुत ज्यादा फेमस है। आपको पता हो तो अंग्रेज, शुरू में अंग्रेजों ने हमारे यहाँ के कच्चे मसालों का कितना ज्यादा फायदा उठाया था। और भारतीय जो व्यंजन है, भारतीय जो खाना है, फूड है, इसकी बहुत दुनिया भर में इसकी मांग है, ठीक है। और ये आपके सामने भारतीय खाने की एक थाली, आप इससे जरूर अवगत होंगे। तो इस तरीके से हमारा ये पार्ट फर्स्ट समाप्त होता है। आपको वीडियो कैसी लगी सबसे पहले तो आप ये जरूर बताना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैंने फर्स्ट टाइम अगर आपको पहला चैप्टर पढ़ाया है तो आपको कैसा लगा। और ई बुक मैं जल्दी ही Home Science पे भी मैं आपको बताऊंगा, जबकि हमारी इंग्लिश की जो है वो लगभग तैयार होने वाली है, ई बुक आने वाली है, जिसमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर आएंगे, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी ना भूलें वीडियो आपको कैसी लगी। जल्दी ही हम पार्ट सेकंड भी अपना लाएंगे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।